नमस्कार दोस्तों, आप सभी का सीख स्टडी में स्वागत है, जहां पर आपको करंट अफेयर्स से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न मिलते रहते हैं। आज और साथ ही साथ अन्य विषय के भी महत्वपूर्ण प्रश्न मिलते रहते हैं। तो फ्रेंड, आज चलते हैं हिस्ट्री से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर और देखते हैं कि ये हमारे आने वाले exam में कैसे यूटिलाइज हो सकते हैं। तो फ्रेंड, चलते हैं क्वेश्चन पर, लेकिन उससे पहले फ्रेंड चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। तो फ्रेंड चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। 1946 का कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों ने गठित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा इसका सदस्य नहीं था? आपके ऑप्शन है Lord Pethick Lawrence, option number B A B Alexander, option number C Stafford Cripps, option number D Lord Amery. चलिए फ्रेंड इसका जवाब देखते हैं। तो इसका सही जवाब है friend option number D Lord Amery. जी हाँ फ्रेंड, 1946 का जो कैबिनेट मिशन गठित किया गया था उसमें से तीन प्रमुख नाम कौन-कौन थे? तो ये तीन प्रमुख जो थे वो थे Lord Pethick Lawrence, A B Alexander और फ्रेंड सर स्टेफोर्ड क्रिप्स। ये फ्रेंड तीन नाम थे जो कैबिनेट गठन किया गया था 1946 में। याद रखेंगे इनका नाम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर फ्रेंड। निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी महिला ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि डिग्री ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर जो कि कुलाधिपति होते थे पर गोली चलाई थी? तो फ्रेंड जानते ही हैं कि आप उस समय क्या शासन था। ये बात, ये फ्रेंड इनकी बात की जा रही है कब की, लगभग छियासी, उन्नीस सौ ग्यारह से उन्नीस सौ छियासी के बीच की बात है फ्रेंड। तो फ्रेंड इसका ऑप्शन है option number A Shanti Ghosh, option number B Suniti Chaudhary, option number C Veena Das, option number C Kalpana Das और ब्रैकेट में जोशी लिखा हुआ है। तो फ्रेंड सोचिए और विचार कीजिए। चलिए इसका जवाब देखते हैं। तो फ्रेंड इसका सही जवाब है option number C Veena Das. जी हाँ फ्रेंड, बीना दास ने अंग्रेज गवर्नर पर क्या चलाई थी, गोलियां चला दी थी अपनी उपाधि धारण करते हुए। तो इनका जन्म हुआ था 1911 से 1986। तो फ्रेंड ये बीना चौधरी, बीना दास का जन्म हुआ था 1911 में और इनकी डेथ 1986 में। और ये थी कौन? तो ये बंगाल की एक क्रांतिकारी राष्ट्रवादी महिला थी फ्रेंड, जिन्होंने अंग्रेज गवर्नर पर अपनी डिग्री लेते हुए गोली चलाई थी। याद रखेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने कहा था ब्रिटिश शासन की सबसे अधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि भारत का एकीकरण था? K M Panikkar, option B N N Srinivas, option number C Rajni Kothari, option number D Yogendra Singh. सोचिए फ्रेंड और विचार कीजिए। चलिए इसका जवाब देखते हैं। तो इसका सही जवाब है option number A K M Panikkar. क्री केयर के एम पणिक्कर फ्रेंड इसका सही जवाब है। ब्रिटिश शासन की सबसे अधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि भारत का एकीकरण है, इन्होंने ऐसा कहा था। याद रखेंगे फ्रेंड। अगला क्वेश्चन, घोड़े के नाल के आहार आकार की मेहराब सर्वप्रथम कहाँ प्रयोग में लाई गई थी? इल्तुतमिश के मकबरे में, गयासुद्दीन तुगलक के मकबरे में, ऑप्शन नंबर सी अलाई दरवाजा में, ऑप्शन नंबर डी कुब्बत उल इस्लाम मंदिर में। तो फ्रेंड सोचिए और विचार कीजिए निम्नलिखित में कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी अलाई दरवाजा। अलवाई अलाई दरवाजा फ्रेंड इसका सही जवाब है। घोड़े के नाल के आकार की मेहराब सर्वप्रथम अलाई दरवाजे में प्रयोग में लाई थी। अब बात करते हैं अलाई दरवाजे की, तो इसे 1311 ईस्वी में बनाया गया था और इसका निर्माण किसने कराया था? तो इसका निर्माण फ्रेंड अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था और ये साथ ही साथ वर्ल्ड यूनेस्को हेरिटेज साइट का भी हिस्सा है वर्तमान में। ये अलाई दरवाजा है फ्रेंड, ध्यान रखेंगे। अलाउद्दीन खिलजी ने इसको बनवाया था 1311 ईस्वी में और ये वर्ल्ड यूनेस्को हेरिटेज का भी हिस्सा है। तो इतना चीज़ आप ध्यान रखिएगा अलाई दरवाजे के बारे में। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था? Option number A Qutubuddin Aibak, option number B Iltutmish, option number C Alauddin Khilji ने, ऑप्शन नंबर डी फिरोज शाह तुगलक। चलिए फ्रेंड सोचिए और विचार कीजिए। तो फ्रेंड सोच लिया होगा आपने, अब इसका जवाब देखते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी अलाउद्दीन खिलजी ने। जी हाँ फ्रेंड, अलाउद्दीन खिलजी ने कुतुब निर्माण के योगदान नहीं किया था। और बाकी तीन जो ऑप्शन है उनकी बात की जाए तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसे क्या किया था, स्टार्ट करवाया था। उसके बाद क्या इल्तुतमिश ने इसे पूरा करवाया था, लेकिन फिर बाद में फिरोज शाह ने एक और मंजिल का निर्माण इस पे कराया था। फ्रेंड ध्यान रखेंगे, अलाउद्दीन खिलजी ने इसमें कोई योगदान नहीं दिया था। ये ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड, किस मुगल सम्राट ने तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगाया था? Option number A Akbar, option number B Babur, option number C Jahangir, option number D Aurangzeb. चलिए फ्रेंड सोच लिया होगा, इसका जवाब देखते हैं। तो इसका जवाब ऑप्शन नंबर सी जहांगीर। जी हाँ फ्रेंड, जहांगीर ने तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगाया था, याद रखेंगे। और बात की जाए जहांगीर, तो जहांगीर का जन्म पंद्रह सौ उनहत्तर में हुआ था और इनकी मृत्यु सोलह सौ सत्ताईस में हुई थी। और ये अकबर के पुत्र थे, ये अकबर और जोधाबाई का पुत्र था फ्रेंड, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या कहाँ से थी? ऑप्शन नंबर ए बंगाल से, ऑप्शन बी अवध से, ऑप्शन नंबर सी बिहार से, ऑप्शन नंबर डी राजस्थान से। तो सोच लिए फ्रेंड, इसका क्या जवाब होगा? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी अवध से। अवध से अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की संख्या सर्वाधिक थी फ्रेंड, और यहीं पे सबसे ज़्यादा विद्रोह भी हुए थे फ्रेंड, जिसकी वजह से अंग्रेज़ों को यहाँ दबाने में विद्रोह को बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ी थी। ध्यान रखेंगे फ्रेंड। तो ये अवध से सबसे ज़्यादा सैनिक थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस एक को लाला लाजपत राय ने अपना राजनैतिक गुरु माना था? ऑप्शन ए आपका Garibaldi, option number B Vivekananda को, ऑप्शन नंबर सी दादा भाई नौरोजी को, ऑप्शन नंबर डी मैजिनी को। तो लाला लाजपत राय जिन्हें पंजाब केसरी भी कहा जाता है फ्रेंड। तो सोच लिया होगा आपने इसका जवाब। इसका जवाब देखते हैं। तो इसका सही जवाब है option number D Mazzini. Mazzini को लाला लाजपत राय अपना राजनीतिक गुरु मानते थे फ्रेंड, और इन्होंने उन्हें अपना प्रेरणा स्रोत बताया था और उसी के तरीके उन्हीं से प्रेरित होकर इन्होंने राजनीति में आए थे और उनकी तरीके वर्क करना चाहते थे फ्रेंड। तो फ्रेंड अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से अंग्रेज कौन था जिसे सर्वप्रथम भागवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? ऑप्शन ए आपके पे है John Williams Jones, option number B Charles Wilkins, option number C Alexander Cunningham, option number D John Marshall. सोच लिया होगा फ्रेंड आपने। अब इसका जवाब देखते हैं। तो इसका सही जवाब है option number B Charles Wilkins. तो फ्रेंड ये कौन थे? ये फ्रेंड एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापकों में एक थे और इन्होंने 1788 में रॉयल सोसाइटी के सदस्य के रूप में निर्वाचित हुए थे फ्रेंड। ध्यान रखेंगे ये कौन थे? तो ये चार्ल्स विल्किंस थे जिन्होंने भागवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। अगला क्वेश्चन फ्रेंड, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए अनारकली का मकबरा, ऑप्शन नंबर बी एतमाद उद्दौला का मकबरा, ऑप्शन नंबर सी रबिया उद दौरानी का मकबरा, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। चलिए फ्रेंड सोचिए और विचार कीजिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है। तो फ्रेंड इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी रबिया उद दौरानी का मकबरा। अब बात करते हैं फ्रेंड ये क्या है? तो फ्रेंड रबिया उद दौरानी मकबरे को ही बीबी का मकबरा भी कहते हैं। तो आपको पता लग गया होगा इसे किसने बनवाया था। तो इसे फ्रेंड औरंगजेब के पुत्र आराम शाह ने बनवाया था फ्रेंड। ध्यान रखेंगे इसे किसने बनवाया था।